Okay guys now will pick exercise 2.3। तो सबसे पहले पिक करते हैं एग्जांपल नंबर 12। देखिए सबसे पहले मैं इस माइनस थ्री को उधर शिफ्ट करूँगा, माइनस थ्री उधर जाके प्लस हो जाएगा, तो ये हो जाएगा टू प्लस थ्री। अब नेक्स्ट स्टेप में मैं x को लेफ्ट हैंड साइड शिफ्ट करता हूँ, क्योंकि x का साइन इधर पॉजिटिव है तो उधर नेगेटिव हो जाएगा, तो ये हो जाएगा two x minus x. Two x minus x मुझे दे देगा x, और यहाँ पे टू प्लस थ्री से फाइव। क्लियर है? ये जो मेथड यहाँ पे किया हुआ है subtracting x both the side या फिर adding this both the side, इस टाइप से क्वेश्चंस को करना थोड़ा सा अवॉइड कीजिए, क्योंकि अब आप बड़ी क्लास में आ गए तो जिस तरह से मैं आपको सॉल्व करना बता रहा हूँ या फिर एक्सरसाइज में जिस तरह से मैं आपको सॉल्व करना बताऊँगा उस तरह से सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। क्लियर है? ओके, नेक्स्ट पिक करते हैं एग्जाम्पल नंबर थर्टीन। देखिए यहाँ पे एक तरह से सॉल्व किया हुआ है multiplying two both the side और इस तरह से, ठीक है। अपन इसको दूसरे तरीके से सॉल्व करना सीखते हैं। ओके, देखिए सबसे पहले मैं एक्स वाले टर्म्स एक तरफ कर लेता हूँ और कांस्टेंट वाले टर्म्स एक तरफ कर लेता हूँ। तो इसको मैं इस तरफ ले आता हूँ, तो यहाँ पे पॉजिटिव है तो उधर आके नेगेटिव हो जाएगा, तो ये हो जाएगा five x minus three by two x, और इसको मैं राइट हैंड साइड शिफ्ट कर देता हूँ, तो equals to minus fourteen minus seven by two. अब मैं एलसीएम लेता हूँ, देखिए इसको अपॉन वन और इसको भी अपॉन वन लिख सकता हूँ, तो यहाँ पे एलसीएम आया टू, तो यहाँ पे हो जाएगा five x into two minus three x into one. Three x into one कीजिए या नहीं कीजिए एक ही बात है, इक्वल्स टू यहाँ पे भी एलसीएम आएगा टू, तो हो जाएगा minus fourteen into two minus seven into one. अब ये इंटू टू इंटू वन कैसे हुआ है, आई होप सबको मालूम है। ये मेरा एलसीएम था, इस एलसीएम को इस डिनोमिनेटर से डिवाइड किया तो two divided by one two, तो यहाँ पे टू से मल्टीप्लाई किया। अब इस एलसीएम को इस डिनोमिनेटर से डिवाइड किया, two divide by two one, तो यहाँ पे वन से मल्टीप्लाई किया। और सेम रूल यहाँ पे भी अप्लाई किया, two divide by one two, तो यहाँ पे टू से मल्टीप्लाई किया, two divide by two one, तो यहाँ पे वन से मल्टीप्लाई किया। अब नेक्स्ट स्टेप देखिए, फाइव एक्स इंटू टू ये हो जाएगा ten x, ten x minus three x upon two equals to minus twenty eight minus seven divide by two. अब देखिए ये जो टू है यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड में जो कुछ भी है उस पूरे को डिवाइड कर रहा है, तो ये उधर न्यूमरेटर में शिफ्ट किया जा सकता है, ठीक है। तो मैं इसको आप नेक्स्ट स्टेप में करेंगे, मैं इसको यहीं पे काट के यहाँ पे शिफ्ट कर देता हूँ, तो ये यहाँ पे न्यूमरेटर में आके सबको मल्टीप्लाई करेगा। अब इस टू से इस टू को मैं काट देता हूँ, क्लियर है। तो इस तरह से ये टू इससे कट गया। तो अब जब आप प्रैक्टिस अच्छी कर लेंगे या फिर आपको अच्छी प्रैक्टिस हो जाएगी, आपके कंसेप्ट और अच्छे से क्लियर हो जाएंगे, तो आप टू टू को इस टू से डायरेक्टली भी काट सकते हैं। इस तरह से शिफ्ट करने की भी जरूरत नहीं है, डायरेक्टली आप काट सकते हैं, क्योंकि आपको मालूम है ये उधर जाएगा, पूरे से मल्टीप्लाई होगा, नीचे इस टू से कट जाएगा। तो अब देखिए ten x minus three x ये हो जाएगा सेवन एक्स, ये हो जाएगा माइनस थर्टी फाइव, तो एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी minus thirty five divide by seven, तो एक्स की वैल्यू हो गई माइनस फाइव।
क्लियर है? ओके, अब स्टार्ट करते हैं exercise 2.3। Okay, solve the following equation and check your results. तो देखिए सबसे पहले first three x equals to two x plus eighteen. तो सबसे पहले मैं इस टू एक्स को शिफ्ट करूँगा इस तरफ, तो three x minus two x equals to eighteen, ये हो जाएगा एक्स इक्वल्स टू एटीन। तो एक्स की वैल्यू आ गई मेरी। बट आप क्वेश्चन में देखिए सॉल्व द फॉलोइंग इक्वेशन, तो सॉल्व तो कर लिया, एंड चेक योर रिजल्ट। तो रिजल्ट कैसे चेक किया जाएगा? रिजल्ट चेक करने के लिए आप क्या करेंगे, इस इक्वेशन में एक्स की जगह 18 रखेंगे और अगर आपके पास L H S equal to R H S आ जाता है दैट मीन्स आपका रिजल्ट सही है। तो let's see, three into eighteen, x की जगह 18 रख दिया मैंने, equals to two into eighteen plus eighteen, तो थ्री इंटू एटीन आपको देगा फिफ्टी फोर, तो इधर हो गया फिफ्टी फोर, एटीन टू ज़ा thirty six, thirty six plus eighteen, तो इधर भी आ गया फिफ्टी फोर, इधर भी आ गया फिफ्टी फोर, यानी L H S equals to R H S, hence our result is correct. आप यहाँ पे लिखेंगे हेंस वेरीफाइड। तो आपको दोनों काम करने हैं, रिजल्ट भी निकालना है और उसे वेरीफाई भी करना है। क्लियर है? तो वेरीफाई कैसे करना है वो मैंने आपको बता दिया। आगे क्वेश्चन में मैं सिर्फ आपको रिजल्ट निकाल के दिखाऊंगा, वेरीफाई आप खुद कर सकते हैं। जस्ट जो भी आपकी एक्स की वैल्यू आई है उस एक्स की वैल्यू को आपको इक्वेशन में पुट करना है और आर एच एस वाला part right hand side solve करना है, L H S part left hand side solve करना है। कुछ भी शिफ्ट नहीं करेंगे आप इक्वल टू के इधर उधर। तो आप सॉल्व करेंगे तो लास्ट में L H S equal to R H S आपका आ जाना चाहिए। अगर ऐसा है दैट मीन्स आपका आंसर सही है। क्लियर है? ओके, पिक करते हैं question number two. Five t minus three equals to three t minus five. तो देखिए वेरिएबल वाली टर्म्स को एक तरफ कर लेते हैं। ये थ्री टी इधर प्लस है, इसका साइन क्या है पॉजिटिव, तो इधर आएगा तो नेगेटिव हो जाएगा, और इसको भी साथ के साथ शिफ्ट कर देते हैं। यहाँ पे माइनस थ्री उधर जाएगा तो प्लस थ्री हो जाएगा। तो five t minus three t equals to minus five plus three. तो five t minus three t आपको दे देगा टू टी, और माइनस फाइव प्लस थ्री ये आपको देगा माइनस टू। ठीक है, एक पॉजिटिव एक नेगेटिव सब्ट्रैक्ट होंगे बट साइन बड़े वाले का। तो t equals to minus two divided by two, क्योंकि टू यहाँ पे इस टी से मल्टीप्लाई हो रहा है तो उधर जाके डिवाइड में चला गया, तो ये कटा, तो यहाँ पे आ गया माइनस वन। तो टी की वैल्यू क्या आ गई minus one. Okay, question number three देखिए, five x plus nine equals to five plus three x. तो सबसे पहले थ्री एक्स को इधर ले जाते हैं। जनरली मैं छोटे वाले टर्म को बड़े वाले टर्म की तरफ ले जाता हूँ ताकि बड़े वाले में से जब छोटा वाला सब्ट्रैक्ट हो तो मुझे पॉजिटिव वैल्यू मिले, नेगेटिव वैल्यू में थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है। ठीक है, ऑल्दो उतना भी डिफिकल्ट नहीं है बट बेटर प्रैक्टिस ये है।
अब देखिए ये हो जाएगा five x minus three x plus nine equals to five. अब नेक्स्ट स्टेप में नाइन को उधर ले जाते हैं और इधर five x minus three x आपको दे देगा टू एक्स, तो ये हो जाएगा फाइव माइनस नाइन, तो टू एक्स इक्वल्स टू क्या हो जाएगा minus four. Five minus nine, एक पॉजिटिव है एक नेगेटिव है, तो सब्ट्रैक्ट करेंगे और साइन बड़े वाले का यानी नाइन का, तो एक्स कितना हो जाएगा माइनस फोर बाय टू। तो इससे इसको काटा तो आपको मिला माइनस टू। ओके, पिक करते हैं question number four. Four z plus three equals to six plus two z. तो अब टू जेड को इधर शिफ्ट करते हैं और थ्री को उधर शिफ्ट करते हैं, तो दोनों पॉजिटिव हैं तो दोनों तरफ शिफ्ट करेंगे तो नेगेटिव बन जाएंगे। तो ये हो गया सिक्स माइनस थ्री और four z minus two z, तो ये हो गया टू जेड, ये हो गया थ्री, तो जेड कितना हो गया, अब टू इधर मल्टीप्लाई में उधर डिवाइड में जाएगा तो जेड की वैल्यू आ गई थ्री बाई टू। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, two x minus one equals to fourteen minus x. देखिए ये माइनस एक्स उधर जाएगा तो प्लस एक्स हो जाएगा, माइनस वन उधर जाएगा तो प्लस वन हो जाएगा, तो ये हो गया two x plus x equals to fourteen plus one, तो हो गया three x equals to fifteen. X की वैल्यू क्या आ गई फिफ्टीन डिवाइड बाय थ्री, तो एक्स की वैल्यू हो गई फाइव। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, eight x plus four equals to three into x minus one plus seven. अब देखिए यहाँ पे कंसेप्ट समझिए, कभी भी इक्वेशन सॉल्व करते वक्त पहले क्या देखा जाता है, मल्टीप्लाई या डिवाइड। क्या कुछ ऐसा है जो पूरे से मल्टीप्लाई या पूरे से डिवाइड हो रहा है? यहाँ पे आप देखेंगे थ्री मल्टीप्लाई हो रहा है यहाँ से लेके यहाँ तक, जो भी है उससे पूरे से, बट ये बच गया, यानी इस थ्री जो राइट हैंड साइड में जो कुछ भी है उस पूरे से मल्टीप्लाई नहीं हो रहा, इसलिए मैं मल्टीप्लाई वाले को पहले शिफ्ट नहीं कर सकता। बट अगर कुछ ऐसा होता जो पूरे से मल्टीप्लाई या फिर पूरे से डिवाइड हो रहा होता तो मेरी पहली प्रायोरिटी या फिर मेरा को पहले वही शिफ्ट करना पड़ता जो पूरे से मल्टीप्लाई या पूरे से डिवाइड हो रहा है। और अगर ऐसा कुछ नहीं होता तो मैं एडिशन या सब्ट्रैक्शन पे शिफ्ट करता हूँ। ठीक है, तो या तो मैं सेवन को उधर या फिर फोर को उधर कुछ भी शिफ्ट कर सकता हूँ, या फिर एक और ऑप्शन है कि मैं पहले ब्रैकेट खोल दूँ, तो मैं पहले ब्रैकेट खोल देता हूँ, एक काम करता हूँ, तो हो जाएगा three x minus three plus seven. तो देखिए अब मैं इस थ्री एक्स को इधर ले आता हूँ, तो eight x minus three x plus four equals to minus three plus seven, ये आपको दे देगा फोर। तो eight x minus three x आपको देगा five x plus four equals to four. अब मैं इस फोर को उधर शिफ्ट करता हूँ, प्लस है तो उधर जाके माइनस हो जाएगा, तो five x equals to four minus four, तो five x equals to zero. तो इससे एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, अब फाइव उधर जाएगा तो डिवाइड में जाएगा, तो zero upon five, zero upon five होता है ज़ीरो। एक चीज़ हमेशा ध्यान रखिएगा, कोई भी रैशनल पी वाई क्यू के फॉर्म में लिखा जाता है, उसमें क्यू कभी भी ज़ीरो नहीं हो सकता।
ठीक है, तो यहाँ पे क्यू ज़ीरो नहीं है, डिनोमिनेटर ज़ीरो नहीं हो सकता, तो ज़ीरो बाय एनीथिंग ज़ीरो होता है, बट एनीथिंग बाय ज़ीरो यानी अगर क्यू ज़ीरो हो गया तो वो होता है नॉट डिफाइंड। तो ज़ीरो बाय एनीथिंग या फिर zero point five zero. Okay, question number seven देखिए, x equals to four by five multiply by x by ten, या फिर इसको ऐसे सेंटर में लिखें एक्स बाय टेन, ठीक है। अब आप देखेंगे ये फोर बाय फाइव जो है इस पूरे से मल्टीप्लाई हो रहा है एक साथ, ठीक है। फोर तो ऊपर मल्टीप्लाई हो रहा है और फाइव इस पूरे को डिवाइड कर रहा है, यानी अगर ब्रैकेट खुलेगा तो ये फोर इससे और इससे मल्टीप्लाई होगा और फाइव इसको भी डिवाइड करेगा, इसको भी डिवाइड करेगा, ठीक है। तो अब क्योंकि कुछ ऐसा है जो पूरे से मल्टीप्लाई है, पूरे से डिवाइड हो रहा है, तो मुझे इसको पहले शिफ्ट करना पड़ेगा। तो देखिए मैं फाइव को शिफ्ट करता हूँ क्योंकि ये डिवाइड कर रहा है पूरे को, तो इसको डिनोमिनेटर से न्यूमरेटर में ले जाता हूँ, उधर जाएगा तो ये हो जाएगा five x equals to four x plus ten. अब मैं ब्रैकेट खोल देता हूँ, इससे और इससे दोनों से मल्टीप्लाई होगा, five x equals to four x plus forty, तो ये इस तरफ आएगा तो five x minus four x equals to forty, x की वैल्यू क्या आ जाएगी फोर्टी। ओके, अब देखिए यहाँ पे कुछ भी ऐसा नहीं है जो पूरे से मल्टीप्लाई या पूरे को डिवाइड कर रहा हो। थ्री जो है सिर्फ इसको डिवाइड कर रहा है, फिफ्टीन जो है सिर्फ इसको डिवाइड कर रहा है, ठीक है। तो प्लस या माइनस वाला शिफ्ट करूँगा तो मैं वन को उधर शिफ्ट कर देता हूँ, क्योंकि प्लस वन है उधर जाके माइनस वन हो जाएगा, ठीक है। तो थ्री माइनस वन हो जाएगा ये, तो two x upon three equals to seven x upon fifteen plus three minus one, तो plus three minus one two देगा आपको, तो मैं यहाँ पे डायरेक्ट टू लिख देता हूँ। अब देखिए मैं एक्स वाला टर्म यानी ये इस पूरे से ऐड हो रहा है तो इस पूरे को इधर शिफ्ट कर देता हूँ, उधर ऐड हो रहा है तो इधर सब्ट्रैक्ट होगा, तो two x upon three minus seven x upon fifteen equals to two. अब देखिए एलसीएम लेते हैं, एलसीएम लेंगे फिफ्टीन, ठीक है। अब देखिए फिफ्टीन को थ्री से डिवाइड किया तो मुझे मिला फाइव, तो ऊपर मुझे किससे मल्टीप्लाई करना है फाइव से, तो ये हो जाएगा five into two x minus, अब फिफ्टीन को फिफ्टीन से डिवाइड किया तो मुझे मिला वन, तो ऊपर वन से मल्टीप्लाई करना है, तो वन से मल्टीप्लाई करो या ना करो कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता, ठीक है। तो देखिए फाइव इंटू टू कितना हो जाएगा टेन, तो ये हो जाएगा ten x minus seven x divide by fifteen equals to two, तो हो जाएगा three x upon fifteen equals to two. अब देखिए थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, तो x upon five equals to two. अब ये फाइव डिवाइड में तो उधर मल्टीप्लाई में शिफ्ट होगा, ठीक है, तो टू इंटू फाइव, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई टेन। ओके, देखिए चलिए एक काम करते हैं, जो वेरिएबल वाला पार्ट है उसको एक तरफ कर लेते हैं, ठीक है। तो टू वाई माइनस वाई इधर आएगा तो प्लस वाई हो जाएगा, और ट्वेंटी सिक्स बाय थ्री ये प्लस है तो उधर जाके माइनस हो जाएगा। देखिए two y plus y three y, अब यहाँ पे एलसीएम लेंगे थ्री, ऊपर आ जाएगा ट्वेंटी सिक्स माइनस फाइव, तो ट्वेंटी सिक्स माइनस फाइव आपको दे देगा ट्वेंटी वन बाय थ्री, तो ट्वेंटी वन बाय थ्री काटेंगे इसको, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, तो इधर आ गया सेवन, तो इक्वेशन मेरी बन गई three y equals to seven और y equals to seven by three. ये मेरा answer. Question number ten pick करते हैं। Three m equals to five m minus eight by five. अब देखिए मैं पहले एट बाई फाइव को इधर ले आता हूँ, तो हो जाएगा three m plus eight by five equals to five m. अब मैं थ्री एम को उधर ले जाता हूँ तो ये हो जाएगा eight by five equals to five m minus three m. तो एट बाई फाइव क्या हो जाएगा, eight by five equals to two m, तो टू इधर जाएगा डिवाइड में, तो ये हो जाएगा eight upon five into two equals to m. अब बच्चों को कन्फ्यूज़न क्या हो जाता है कई बार कि देखिए सर टू यहाँ पे मल्टीप्लाई हो रहा था, यहाँ पे भी तो मल्टीप्लाई हो रहा है, डिवाइड में कैसे आया। देखिए इसका मतलब है डिवाइड में जाने का कि टू यहाँ पे न्यूमरेटर में मल्टीप्लाई हो रहा था, इधर डिनोमिनेटर में जाके मल्टीप्लाई होगा, यानी न्यूमरेटर से डिनोमिनेटर में, क्योंकि डिनोमिनेटर को जनरली डिवाइड बोला जाता है, तो टू न्यूमरेटर से डिनोमिनेटर में शिफ्ट होगा। क्लियर है। अब देखिए टू और एट कटेगा, इधर आ जाएगा फोर, तो आंसर आ गया आपका फोर बाय फाइव। तो इसी के साथ ये एक्सरसाइज भी फिनिश होती है। इस टाइप की इक्वेशंस की आपको और ज़्यादा प्रैक्टिस करनी है, क्योंकि एनसीईआरटी में जो क्वेश्चंस हैं उनका लेवल थोड़ा सा लो है, ठीक है। तो आप थोड़े से और ज़्यादा कॉम्प्लेक्स इक्वेशंस की प्रैक्टिस कीजिए ताकि आपके कंसेप्ट और ज़्यादा क्लियर हो और आपको कभी भी गलती होने के चांसेस एकदम ज़ीरो हो जाएँ। तो R D Sharma, R S Agarwal, P K Garg, together, कोई भी एक्स्ट्रा बुक पिक कीजिए, उसमें से क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कीजिए, अपने आंसर्स मैच कीजिए। और फिर भी कहीं पे भी कुछ इशू आता है तो please let us know, we will try to help you out. Okay, see you in the next video.
Ramayoh Mentoring, make a difference. Hereby students can contact us for group and individual mentoring session. Our location is mentioned in video description. Others can contact us for online classes, online doubt clearing sessions, and for other online videos which are not publicly available on YouTube. Thank you.